हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विनय, आप देख रहे हैं PiFi Learning. Last lectures के अंदर हमने कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स देखे थे। अब हम इस लेक्चर के अंदर circuit element को आगे बढ़ाते हैं। circuit element के तीन पार्ट अब तक हम पढ़ चुके हैं, एक तो आपका रेजिस्टेंस, एक इंडक्टेंस और एक आपका कैपेसिटेंस। अब हम इसमें पढ़ेंगे आपके energy sources को। तो energy source आपका यहां पे हम स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट आपकी आती है energy sources. Energy source, ठीक है। अभी तक energy source को हम बोलते हैं आपके कौन से एलिमेंट होंगे, ये एक्टिव एलिमेंट होंगे। तो यहां पे हम लिख देते हैं, इनको बोलते हैं आपका कौन सा एलिमेंट, एक्टिव एलिमेंट। और जो अभी तक आपने पढ़ा इससे पहले वाले लेक्चर तक, वो सारे के सारे एलिमेंट आपके कौन से थे, पैसिव एलिमेंट थे। पैसिव एलिमेंट वो होते हैं जो एनर्जी को क्या करते हैं आपका, कंज्यूम करते हैं। और energy source यानी कि एक्टिव एलिमेंट आपके वो एलिमेंट होते हैं जो एनर्जी को डिलीवर करते हैं, यानी कि जो एनर्जी देते हैं, और जो लेते हैं उनको बोलते हैं आपका कौन सा एलिमेंट, पैसिव एलिमेंट। तो इसके अंदर आपके मेनली दो टाइप के आपके सोर्स होते हैं, एक तो आपका voltage source और एक आपका होता है इसमें current source. तो यहां से आपका एक हम पढ़ेंगे पहले आपका किसके बारे में, voltage source के बारे में, फिर आपका देखेंगे इसमें किसके बारे में, current source के बारे में। तो पहला आपका आता है इसमें voltage source, ठीक है। तो voltage source आपके जनरली दो टाइप के होते हैं, एक तो आपका होता है इंडिपेंडेंट सोर्स और एक आपका होता है डिपेंडेंट सोर्स, ठीक है। वैसे आपका इसकी कैटेगरी हम करते हैं तीन टाइप से। देखिए, एक तो आपका हुआ ए टाइप का, कौन सा आपका, इंडिपेंडेंट, ठीक है, इंडिपेंडेंट सोर्स, और एक आपका हो जाएगा इसमें डिपेंडेंट सोर्स। दूसरा आपका है कौन सा, यहां पे देखेंगे आपका सेकंड, सॉरी बी टाइप का, आपका बी टाइप के अंदर हम पढ़ेंगे डिपेंडेंट सोर्सेज के बारे में। दोनों आपके इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। आपके किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, circuit theory या network theory, या फिर आप बोलो basic of electrical engineering point of view से आपके ये दोनों इंपॉर्टेंट सोर्स हैं, क्योंकि पूरे आपके इस सब्जेक्ट के अंदर हम इन्हीं दोनों के बारे में पढ़ते रहेंगे। तो यहां से इंडिपेंडेंट सोर्स आपका देखते हैं। देखो, इंडिपेंडेंट के अंदर आपका आता है एक तो डीसी सोर्स और एक आपका आता है एसी सोर्स, ठीक है। हमारे घरों के अंदर जितने भी सोर्स आपके होते हैं वो सारे के सारे कौन से होते हैं, आपके एसी सोर्स होते हैं। और यहां पे जो हम आपका नेटवर्क आपका सिंपल सोल्व करते हैं उसके हिसाब से आपका डीसी सोर्स भी हम यहां पे लेके चलेंगे। तो देखो, इंडिपेंडेंट सोर्स के अंदर आपके दो सोर्स हो गए। फर्स्ट टाइप का आपका हुआ कौन सा, डीसी सोर्स। पहले डीसी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, फिर आपका एसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो डीसी सोर्स, डीसी का मतलब जिसके अंदर आपका वोल्टेज क्या रहे, कांस्टेंट रहे विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है। तो यहां पे आपका हम लिखेंगे voltage magnitude will be will be constant with respect to time, ठीक है। टाइम के विद रिस्पेक्ट टू किसके रिस्पेक्ट में आपका, विद रिस्पेक्ट टू टाइम के रिस्पेक्ट में। तो यहां पे आपके दो टाइप के होते हैं, एक आपका होता है कौन सा, एक आपका होता है प्रैक्टिकल, ठीक है, और एक आपका होता है आइडियल। तो पहले आपका देखेंगे आइडियल और फिर आपका देखेंगे कौन सा, प्रैक्टिकल, ठीक है। इस तरीके से आपने दो कैटेगरी बना दी, एक आइडियल सोर्स की और एक आपका प्रैक्टिकल सोर्स हो जाएगा। तो यहां से आइडियल के बारे में अगर हम देखें तो आइडियल का जो सिंबल होता है वो सिंबल आपका होता है ऐसे, यहां पे इस तरीके से voltage source को हम रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ये आपका हो गया आइडियल सोर्स, voltage source का रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। अब हम देखते हैं प्रैक्टिकल voltage source को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। प्रैक्टिकल voltage source को हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, ठीक है, इस तरीके से। इसको क्यों रिप्रेजेंट करते हैं इसके बारे में भी बताएंगे। यहां पे आपका देखो आइडियल सोर्स है आपका, तो इसका मान लीजिए वोल्टेज का मैग्नीट्यूड है V, ठीक है। यहां पे ये वोल्टेज V दे रहा है, तो पैरेलल के अंदर हमने देखा था आपकी वोल्टेज क्या रहती है, सेम रहती है। तो अगर मान लीजिए ये A point है और ये आपका B point है और इसके बीच में आपका कुछ भी कनेक्ट है, यहां पे आगे आपका कुछ भी कनेक्ट है, लोड जिसको हम बोलते हैं, अगर लोड आपने कनेक्ट किया तो जितनी वोल्टेज V यहां पे है उतनी ही वोल्टेज आपकी यहां पे आ जाएगी। लेकिन इस प्रैक्टिकल के केस में आपका क्या है, यहां पे अगर आपकी वोल्टेज V है और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कुछ ना कुछ है R, तो यहां से ये R आपका क्या कहते हैं, इसको इंटरनल रेजिस्टेंस बोलते हैं। और जब हम यहां पे आपका लोड कनेक्ट करेंगे, यहां पे आपका मान लीजिए कोई भी लोड आपने कनेक्ट किया, तो क्या होगा, जैसे जैसे आपका करंट जाता जाएगा इस लोड के अंदर और लोड का मैग्नीट्यूड अगर आपका बढ़ता रहा तो यहां पे वोल्टेज ड्रॉप आपका क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो प्रैक्टिकली आपका यही होता है। आइडियली केस आपका होता है जहां पे हम आइडियल वहां पे लगाते हैं जहां पे हम इंटरनल रेजिस्टेंस को जीरो मान लेते हैं। तो यहां से आपका देखो इसके केस में आपका क्या होगा, अगर हम वोल्टेज की वेवफॉर्म देखें तो वोल्टेज की जो वेवफॉर्म होगी with respect to current, voltage with respect to current, यहां पे वोल्टेज आपकी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, चाहे आपका करंट आपका कितना ही देता रहे, लेकिन वोल्टेज यानी कि ये कौन सी वोल्टेज है, यहां पे जो V है ये हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, टर्मिनल वोल्टेज की, ये हम बात कर रहे हैं यहां पे टर्मिनल वोल्टेज के लिए, ठीक है। तो टर्मिनल वोल्टेज आपकी क्या रहेगी, यहाँ पे कांस्टेंट रहेगी, ठीक है, यहाँ पे आपका इन केस ऑफ आइडियल। और अगर हम प्रैक्टिकल के बारे में बात करें तो प्रैक्टिकल के अंदर आपका क्या होता है, जैसे जैसे आपका करंट बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे करंट बढ़ता जाएगा तो ये आपकी टर्मिनल वोल्टेज है, ये आपकी टर्मिनल वोल्टेज, ठीक है। तो यहां पे आपका टर्मिनल वोल्टेज के अंदर क्या होगा, कुछ ना कुछ ड्रॉप होता जाएगा, यानी कि प्रैक्टिकली तो आपका ऐसा होना चाहिए, ठीक है, लेकिन आपका क्या होगा, टर्मिनल वोल्टेज आपकी क्या होती जाएगी, रिड्यूस होती जाएगी, यहां से आपका कम होना शुरू हो जाएगा। ये आपका किसके केस में होता है, प्रैक्टिकल voltage source के केस में आपका होता है, ठीक है। तो ये आपका होता है। अब देखो यहां पे इंटरनल रेजिस्टेंस लगाने का पर्पस क्या हुआ। अब इसके लिए आपको यह जानना जरूरी है कि ये जो आपका डीसी सोर्स है ये आपका किस किस से बना होता है, इसकी एग्जाम्पल क्या होती है। तो एग्जाम्पल इसका क्या होता है, एक तो आपका सेल हो गया, ठीक है, एक आपकी बैटरी हो गई, बैटरी तो आपकी सेल से मिलकर बनती है आपकी, और आपके डीसी जनरेटर हो गए, ठीक है, डीसी जनरेटर, ठीक है, ये आपका किसके एग्जाम्पल है, इसी के एग्जाम्पल है। अब देखो अगर आपका डीसी जनरेटर होगा तो उसके अंदर क्या होंगी, कुछ ना कुछ कॉइल्स होंगी, और कॉइल्स अगर आपकी हुई तो आपका क्या होगा यहाँ पे, उसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, क्योंकि कॉइल्स आपकी किसकी बनी होती है, आपके कॉपर की बनी होती हैं या फिर एल्युमिनियम की होंगी। तो इसका मतलब उन दोनों का कुछ ना कुछ क्या है, रेजिस्टेंस है, और उस रेजिस्टेंस को आपने यहां पे रिप्रेजेंट कर दिया है। तो ये है आपका किसके बारे में, प्रैक्टिकल के बारे में, और ये है आपका किसके बारे में, आइडियल के बारे में। आइडियल तो आपका कुछ भी नहीं होता, आइडियल ना ट्रांसफार्मर होता है, ना voltage source होता है, ना आइडियल रेजिस्टेंस होता है। आइडियल बस एक ही चीज है, भगवान, ऊपर वाला, ठीक है, ऊपर वाला आपका क्या होता है, आइडियल है आपका, हम मान लेते हैं, ठीक है। तो यहां पे आपका क्या है, लेकिन इसके केस में यहां पे आइडियल कुछ नहीं होता, सिर्फ आपका क्या होता है, प्रैक्टिकल होता है। यानी कि हम जो डील करते हैं वो किसके ऊपर डील करते हैं, प्रैक्टिकल के ऊपर आपका डील करते हैं। तो ये था आपका किसके रिगार्डिंग, आपके डीसी सोर्स के रिगार्डिंग। अब हम बात करते हैं आपका एसी सोर्स की। तो एसी सोर्स के अंदर आपका एसी सोर्स की जो रिप्रेजेंटेशन होती है वो आपकी प्रैक्टिकल के केस में तो आपकी हो जाती है ऐसे, यहां पे ये आपकी जो रिप्रेजेंटेशन होगी ये आपकी होगी किसकी, प्रैक्टिकल की, ठीक है, ये आपकी प्रैक्टिकल की। ये इनपुट इंपिडेंस, इस जेड को हम बोलते हैं आपका इनपुट इंपिडेंस। तो यहां से इसको जो सिंबल होता है, यहां पे वोल्टेज होती है और साथ में आपकी फ्रीक्वेंसी होती है V, F। क्यों होती है ये, जब हम अब नेक्स्ट यूनिट, इसके बाद में आपकी नेक्स्ट यूनिट आने वाली है एसी सोर्स, क्योंकि एसी आपका इंट्रोडक्शन हो गया है तो एसी सोर्स आपकी नेक्स्ट यूनिट आएगी, उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे V, F इसको क्यों लिखा जाता है, ठीक है। तो यहां से आपका Z input हुआ और ये आपका कौन सा सोर्स हो गया, ये आपका प्रैक्टिकल के बारे में बात कर रहे हैं, ये प्रैक्टिकल है आपका, ठीक है। और यहां से इसकी भी आपकी आउटपुट क्या होगी, इसकी आउटपुट आपकी कैसे आ जाएगी भाई, करंट आपका जो भी है, यहां पे जो टर्मिनल वोल्टेज है, टर्मिनल वोल्टेज, और इसका सिर्फ हम मैग्नीट्यूड देख रहे हैं, मैग्नीट्यूड ऑफ टर्मिनल वोल्टेज, ये आपका क्या रहेगा, सेम इसी तरीके से, ठीक है। इसकी जो वेवफॉर्म होती है यहां से वैसे इसकी वेवफॉर्म आपकी रहेगी इस टाइप से, ठीक है। क्यों रहती है, किस लिए रहती है, अल्टरनेटिंग के केस में हम डिटेल में पढ़ेंगे इसको। अब ये हुआ आपका अल्टरनेटिंग प्रैक्टिकल सोर्स, ठीक है। अब आइडियल के केस की बात करें तो आइडियल के केस में इनका इसका इनपुट इंपिडेंस क्या हो जाएगा, V, F, यहाँ पे input impedance Z input it is equal to 0। ये आपका कौन सा केस है, आइडियल का केस है, ठीक है। तो ये आपका हुआ किसके regarding, voltage source, independent voltage source के रिगार्डिंग। अब हम देखते हैं इसमें डिपेंडेंट सोर्स के रिगार्डिंग। डिपेंडेंट में भी दो टाइप के आपके होते हैं, एक तो आपका होता है वोल्टेज डिपेंडेंट और एक आपका होता है करंट डिपेंडेंट। यानी कि आपके दो टाइप के आपके सोर्स रहेंगे, एक आपका रहेगा वोल्टेज डिपेंडेंट, ठीक है, और एक आपका रहेगा करंट डिपेंडेंट, करंट डिपेंडेंट, ठीक है। ये आप पे क्या होते हैं, करंट डिपेंडेंट voltage source और voltage dependent voltage source, voltage dependent voltage source और करंट डिपेंडेंट voltage source, ठीक है। ये दो टाइप के आपके होते हैं। तो देखो, अगर मान लीजिए आपका कोई बड़ा नेटवर्क है, ठीक है, बड़ा नेटवर्क का मतलब आपका कोई भी नेटवर्क है, नेटवर्क या सर्किट आपका कोई भी है, इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। यहां पे आपने क्या कनेक्ट किया हुआ है, एक आपका सोर्स आपका इस टाइप से आपने कुछ दिखा, आपको कुछ इस टाइप से दिखा, और यहां पे आपने देखा भाई आपका कोई रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो यहां पे आपका मान लीजिए ये आपका कौन सा सोर्स हो गया, ये आपका है इंडिपेंडेंट, और ये आपका इसको सिंबल को बोलते हैं, आपका कौन सा सिंबल होगा, ये डिपेंडेंट का सिंबल होगा। तो यहां से इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, ठीक है। ये आपका हो गया किसका, वोल्टेज डिपेंडेंट voltage source. और एक आपका देखते हैं करंट डिपेंडेंट, तो डिपेंडेंट सोर्स का जो आपका रिप्रेजेंटेशन होता है वो ऐसे ही होता है, ठीक है, इस टाइप से आपका रिप्रेजेंटेशन रहेगा किसका, डिपेंडेंट का। अब देखो, अगर मान लीजिए यहां पे इस टाइप से लिखा हुआ है प्लस माइनस, ठीक है, ये आपका है मान लीजिए करंट I, ठीक है, और यहां पे इसमें लिखा हुआ है 2 टाइम्स आपका करंट I पे डिपेंड कर रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे आपका, ये करंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है, और क्योंकि प्लस और माइनस का सिंबल है इसीलिए इसको हम बोलते हैं आपका कौन सा सोर्स होगा, ये voltage source होगा। तो यानी कि अगर आपका आ जाता है यहां पे प्लस और माइनस, यहां पे भी आपका क्या प्लस और माइनस, तो ये आपका किसका रिप्रेजेंटेशन हुआ, डिपेंडेंट voltage source. यहां तक डिफाइन हुआ, डिपेंडेंट voltage source की रिप्रेजेंटेशन ये हो गई। यहां पे भी डिपेंडेंट voltage source की रिप्रेजेंटेशन सेम रहेगी। अब डिफरेंस आपका कहां पे आता है वो देखिए, यहां पे आपने क्या लिखा, 2 टाइम्स करंट पे डिपेंड कर रहा है, यानी कि इसके अंदर इस रेजिस्टेंस के थ्रू या इसके थ्रू जो करंट आपका जा रहा है ये उस चीज के ऊपर आपका क्या कर रहा है, डिपेंड कर रहा है। कौन, ये voltage source, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं डिपेंडेंट voltage source. तो डिपेंडेंट आपके जो सोर्सेज होते हैं वो नेटवर्क, कोई भी नेटवर्क है आपका, उसके अंदर कहीं किसी ब्रांच की वोल्टेज या फिर कहीं किसी ब्रांच के करंट, इसके ऊपर आपका डिपेंड करता है ये सोर्स, ठीक है। तो अगर आपका यहां पे हम लिख देते हैं इसको के टाइम्स, के मतलब अब यहां पे मैंने आपका 2 लिखा है, हो सकता है 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4, कुछ भी हो सकता है, इंटू आई, तो इसको हम बोलेंगे करंट डिपेंडेंट voltage source. और अगर मैं इसको लिख देता हूं के इंटू we, तो इसको मैं बोलूंगा आपका क्या, वोल्टेज डिपेंडेंट, ये वोल्टेज पे डिपेंड कर रहा है, voltage source है आपका। तो के की जो वैल्यू है ये आपकी 1 2 अप टू इंफिनिटी कोई भी आपकी वैल्यू हो सकती है, 1 2 3 4 5 6 कुछ भी आपकी वैल्यू दे सकता है ये। तो ये के आपका क्या है, it is a scalar quantity, ये कोई भी स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी का मतलब आपकी कोई भी नंबरिंग है आपकी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है। जीरो नहीं हो सकती क्योंकि जीरो होगा तो ये आपका सोर्स क्या हो जाएगा, यहाँ पे खत्म हो जाएगा। जीरो का मतलब आपका क्या हो गया, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, ठीक है। ये आपका इसका मतलब हुआ। तो ये आपका हुआ किसके रिगार्डिंग, आपका voltage source के रिगार्डिंग। अब हम आपका देखेंगे current source के रिगार्डिंग। अब देखते हैं आपका current source. तो current source में भी जैसे आपके voltage source के अंदर होते हैं वैसे ही यहां पे भी आपके दो होते हैं, पहला आपका इंडिपेंडेंट और दूसरा आपका कौन सा, डिपेंडेंट, ठीक है। अब जैसे हमने डीसी सोर्स के आपके एग्जांपल देखे थे कि भाई डीसी सोर्स के अंदर आपका क्या क्या आता है, आपके आते हैं बैटरी, आपका आता है सेल, जैसे फोटोवोल्टिक सेल, ये भी आपका एग्जाम्पल हुआ, ठीक है। और आपका डीसी जनरेटर हो गया, या फिर अगर हम बोले आपका अल्टरनेटर, जिसको हम बोलते हैं सिंक्रोनस जनरेटर, वो आपका एग्जाम्पल होता है किसका, एसी सोर्स का। ऐसे ही current source के अंदर आपके जो एग्जाम्पल आते हैं, यानी कि current source आपके कौन कौन से हो सकते हैं, एक तो आपके सोलर सेल्स को बोल सकते हैं, ठीक है। और आपका क्या हुआ इसके अंदर आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, ठीक है, ये आपके एग्जाम्पल आते हैं इसमें, एटसेट्रा, ठीक है। ये सब एग्जाम्पल आपके किस में आते हैं, current source के अंदर आपके आते हैं। तो इंडिपेंडेंट सोर्स का मतलब क्या हुआ, इंडिपेंडेंट का मतलब सेम वही जो किसी के ऊपर डिपेंड ना करता हो, ठीक है। तो ऐसा आपका क्या होगा, इसके अंदर हम दो कैटेगरी आपकी बनाएंगे, एक आपका किसकी, आइडियल की, और एक आपका किसकी, प्रैक्टिकल की, ठीक है। आइडियल और प्रैक्टिकल, ये आपका प्रैक्टिकल current source और यहाँ पे आइडियल current source आपका। तो आइडियल current source के अंदर आपका क्या आएगा, जैसे अगर आपकी वेव फॉर्म, जैसे इसकी जो रिप्रेजेंटेशन आपकी होती है सेम आपकी ऐसे ही होती है जैसे आपके voltage source की थी। तो ये आपका रिप्रेजेंट करते हैं हम। इस एरो का मतलब क्या हुआ, करंट दे रहा है आपका, ठीक है। तो यहां से इसको हम लिखेंगे करंट I, तो इसको हम बोलते हैं आपका कौन सा है, ये आइडियल है आपका, आइडियल current source. और इसकी जो वेवफॉर्म आपकी आएगी, अगर हम वोल्टेज और करंट की वेवफॉर्म आपका बनाते हैं तो यहां वोल्टेज लेते हैं, मान लीजिए यहां पे आपने करंट लिया, तो यहां पे करंट की वैल्यू क्या रहेगी आपकी, कांस्टेंट रहेगी।
Irrespective of voltage. Voltage आपकी कुछ भी हो, करंट आपका क्या रहेगा यहाँ पे, कांस्टेंट रहेगा in case of ideal current source. अब हम बात करें प्रैक्टिकल current source की, तो प्रैक्टिकल के अंदर आपका क्या आएगा, प्रैक्टिकल के केस में आपका क्या आएगा, यहां पे प्रैक्टिकल में जैसे आपने पहले voltage source बनाया था वैसे ही हम इसमें आपका किसको रिप्रेजेंट करेंगे, current source को। लेकिन जैसे आपने वहां पे सीरीज के अंदर इंटरनल रेजिस्टेंस बनाया था, यहां पे बस डिफरेंस क्या होता है, पैरेलल के अंदर आपका आ जाता है। क्या आ जाता है आपका, पैरेलल के अंदर। क्यों आ जाता है? क्योंकि करंट को फ्लो होने के लिए क्या चाहिए, पाथ चाहिए, और पाथ आपका कौन देगा, ये वाला देगा। कब देगा, जब आपका लोड डिस्कनेक्ट हो जाएगा तब, ठीक है। तो करंट आपका कंटिन्यूअस क्या होता रहेगा, फ्लो होता रहेगा, ठीक है। तो प्रैक्टिकल ही आपका पॉसिबल है। करंट के यहां पे आपका क्या कर दिया है, अगर आपने लोड को डिस्कनेक्ट किया तो करंट को फ्लो होने के लिए पाथ चाहिए, और जैसे हम लोड को डिस्कनेक्ट करेंगे तब भी हमें यहां पे कुछ ना कुछ कनेक्ट करना पड़ता है आइडियल के केस में। वैसे तो आइडियल आपका पॉसिबल ही नहीं है, और अगर आपका पॉसिबल हुआ तो यहां पे आपका क्या होगा, हमें कुछ ना कुछ कनेक्ट करना पड़ेगा सर्किट को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। यहां पे आपका क्या है, देखो यहां पे करंट आपका अगर यहां से आया तो ये करंट आपका किसके अंदर फ्लो होता रहेगा, इसके अंदर आपका फ्लो होता रहेगा, ठीक है। तो प्रैक्टिकल आपका क्या होगा, यहां पे बाहर की तरफ अगर आपने कुछ भी डिस्कनेक्ट किया तब भी आपका कोई इफेक्ट, ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। तो इसकी जो वेवफॉर्म आपकी आएगी वो वेवफॉर्म आपकी क्या होगी, देखो यहां से अगर हम इसकी वेवफॉर्म बनाएं किसके रिस्पेक्ट में, करंट के रिस्पेक्ट में, ठीक है, current with respect to time, ठीक है। तो यहां पे आपका क्या होगा, वैसे तो आपका करंट क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। ये करंट आपका कौन सा करंट है, ये करंट हम हमेशा लेते हैं टर्मिनल करंट, ठीक है। जैसे आपने टर्मिनल वोल्टेज लिया था वैसे ही हम आपका क्या लेंगे, टर्मिनल करंट आपका लेंगे। ध्यान से देखना, वो आपका voltage with respect to current था और ये current with respect to time है आपका। तो यहां पे आपका क्या होगा, ये आपका धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। कब आपका कम होगा, जैसे जैसे आपका लोड बढ़ता जाएगा। लोड बढ़ने का मतलब अगर आपने यहां पे इस लोड को कनेक्ट किया तो इसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, और हमने करंट डिवाइडर रूल के अंदर पढ़ा कि करंट हमेशा कौन से पाथ को फॉलो करता है, लो रेजिस्टेंस के पाथ को। तो अगर इसका जो इंपीडेंस या फिर इसको रेजिस्टेंस बोलते हैं, अगर ये आपका ज्यादा हुआ तो इसका मतलब मोस्टली करंट आपका यहां से फ्लो करना शुरू कर देगा और बाहर टर्मिनल के अंदर करंट मिलना कम हो जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से आपका करंट का मैग्नीट्यूड क्या होता जाता है, यहाँ पे कम होता जाता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, जैसे जैसे आपका टाइम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे, ठीक है। या फिर हम इसको वोल्टेज के रिस्पेक्ट में भी देख सकते हैं, यहाँ पे वोल्टेज भी आपका बना सकते हैं। तो ये आपका हुआ किसके केस में, इंडिपेंडेंट current source के केस में। अब हम आते हैं आपका किसके केस में, डिपेंडेंट सोर्स के केस में। और ये डिपेंडेंट सोर्स किसके होंगे, आपके करंट के होंगे। तो यहां पे भी आपके दो टाइप के, एक तो आपका हो गया करंट डिपेंडेंट और एक आपका वोल्टेज डिपेंडेंट, ठीक है। तो एक आपका वोल्टेज डिपेंडेंट जैसे आपने वहां पे पढ़ा, और एक आपका क्या होता है, करंट डिपेंडेंट।
एक वोल्टेज डिपेंडेंट और दूसरा आपका कौन सा, करंट डिपेंडेंट, ठीक है, करंट डिपेंडेंट current source. अब की बार हम करंट डिपेंडेंट current source की और वोल्टेज डिपेंडेंट current source की यहां पे बात करेंगे, ठीक है। तो यहां पे आपका क्या होगा देखिए जरा। अब वोल्टेज डिपेंडेंट current source के केस में आपका इसका मतलब वोल्टेज के ऊपर डिपेंड कर रहा है, लेकिन है क्या आपका एक्चुअल में आपका current source है। तो कैसे बनाएंगे देखो, आपका डिपेंडेंट की आपकी रिप्रेजेंटेशन कैसे होती है, इस टाइप से। ये आपकी रिप्रेजेंटेशन किसकी हुई, डिपेंडेंट की। यहां पे भी आपकी डिपेंडेंट की रिप्रेजेंटेशन कैसे, इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपकी डिपेंडेंट की रिप्रेजेंटेशन हुई। अब क्योंकि आपको डिपेंडेंट current source बनाना है दोनों ही केस में, डिपेंडेंट क्या बनाना है आपको, current source, तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एक एरो से। ये आपका current source की रिप्रेजेंटेशन हुई, ये भी आपका current source की रिप्रेजेंटेशन हुई। अब ये आपका किस पे डिपेंड कर रहा है, वोल्टेज पे डिपेंड कर रहा है। तो ये सेम वही, जैसे अगर मान लीजिए ये आपका नेटवर्क है, इसी को नेटवर्क मान लीजिए, नेटवर्क हम किसी को भी बोल सकते हैं जिसके अंदर एक रेजिस्टेंस हो, एक आपका बैटरी सोर्स हो, उसको आपका क्या बोल सकते हैं, एक सर्किट या फिर आपका नेटवर्क बोल सकते हैं। तो यहां से अगर मान लीजिए यहां पे आपका करंट है कोई भी, ठीक है, ये आपका है मान लीजिए 5 टाइम्स I, और यहां पे लोड की जगह आपने क्या कनेक्ट किया हुआ है, यहां पे आपने एक डिपेंडेंट सोर्स कनेक्ट कर दिया और आपने बताया ये 5 टाइम्स I पे डिपेंड कर रहा है, सॉरी इसके अंदर आपका I current आ रहा है, I1 मान लीजिए, तो 5 I1। तो ये आपका क्या हुआ यहां से, और ऐसे आपने एरो बनाया, यानी कि ये करंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है, तो है ना, और करंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है। दूसरी चीज कौन सा सोर्स है, current source है, ठीक है। तो ये करंट डिपेंडेंट current source हुआ, यानी कि इसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं K into I से। इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, K into V से, ठीक है। ये आपका हुआ वोल्टेज के ऊपर डिपेंड कर रहा है और ये आपका किस पे डिपेंड कर रहा है, करंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है। यानी कि किसी भी नेटवर्क के अंदर कोई भी ब्रांच हो, उसका जो आपका वोल्टेज या करंट होगा उसके ऊपर डिपेंड करता है आपका डिपेंडेंट current source, ठीक है। तो ये आपका हुआ डिपेंडेंट current source के रिगार्डिंग। इसका जो है आपके इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जब आप ट्रांजिस्टर पढ़ते हो, मोस्फेट, फैट वगैरह, बीजेटी वगैरह, तब आपका इसका एप्लीकेशन ज्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहां से ये आपका, इसीलिए मैंने आपको बताया इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के अंदर ये यूज होता है आपका। तो ये आपका एग्जाम्पल हुआ किसका, सॉरी ये आपका क्या हुआ, डिपेंडेंट सोर्सेज, और ये आपके कौन से हुए, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट current source. अब हम इसमें देखते हैं कि कैसे हम इनको एक दूसरे के अंदर ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। हम लोग voltage source को करंट के अंदर आपका कन्वर्ट कर सकते हैं और current source को voltage source में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे? तो यहां पे energy source के हम अंदर ही पढ़ते हैं आपका सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। क्या पढ़ेंगे आपका? सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन आपका फिर से बताएंगे इसके कुछ एग्जांपल के साथ में। अभी फिलहाल हम इसमें सीधा आपका देखते हैं। तो यहां पे आपका क्या करेंगे, अगर मान लीजिए ये आपका voltage source है V और इसका रेजिस्टेंस है आपका कौन सा, R, ठीक है। ये आपका मान लीजिए voltage source है, और कौन सा voltage source है, सिर्फ हम प्रैक्टिकल वाले को कर सकते हैं, आइडियल के केस में कन्वर्ट नहीं होगा, सिर्फ किसके केस में कन्वर्ट होगा, प्रैक्टिकल के केस में। तो इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं किस में, आपका ऐसे आपने बनाया इसको current source, और I it is equal to जो करंट का मैग्नीट्यूड होगा वो आपका क्या होगा, यहां से V divided by R, ठीक है। और जो आपका यहां पे था, जो आपका प्रैक्टिकल आपका रेजिस्टेंस है आपका इंटरनल, उसको हम एज it is आपका रिप्रेजेंट कर सकते हैं ऐसे। तो इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं ऐसे, और इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं वापस, यानी कि आपका कैसे होगा, यहां से ऐसे, ये आपका करंट हुआ, ठीक है, ये आपका करंट है, और यहां पे आपका क्या है, ये रेजिस्टेंस। और इसको हम किस में कन्वर्ट कर सकते हैं, इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं voltage source के अंदर, V equal to IR करके। और जो आपका पैरेलल के अंदर इसका रेजिस्टेंस है उसको हम कनेक्ट कर सकते हैं इसके सीरीज के अंदर। तो इसको बोलते हैं हम कौन सा ट्रांसफॉर्मेशन, सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन। ऐसे ही हम लोग किसको कन्वर्ट कर सकते हैं, आपका डिपेंडेंट voltage source को भी कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे, जैसे अगर आपका ये हुआ डिपेंडेंट सोर्स प्लस माइनस, और यहां पे मान लीजिए V है आपका 1 इंटू V, और इसका रेजिस्टेंस है आपका कोई भी क्या R। तो इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, यहां से इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं वही ऐसे, ये आपका current source हुआ, इसका magnitude I it is equal to V by R, और इसको हम लेके आ सकते हैं आपका किसमें, पैरेलल में, ठीक है। तो इसको हम ऐसे भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको बोलते हैं आपका कौन सा ट्रांसफॉर्मेशन होगा, ये सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन आपका होगा, ठीक है। अब हम, ये आपका था इस लेक्चर के अंदर, अब हम Next Lecture के अंदर आपका स्टार्ट करेंगे सेकंड यूनिट, और जिसको आपका बोलते हैं एसी एनालिसिस। यहां तक आपके थे circuit element, क्योंकि हमने रेजिस्टेंस को पढ़ा, आपने इंडक्टेंस को पढ़ा, आपने कैपेसिटेंस को पढ़ा, आपने voltage source देखा, और आपने क्या देखा, current source को देखा। तो ये थे आपके किसके एग्जांपल, energy sources के एग्जांपल, ठीक है। और पहले वाले आपके कौन से थे, आपके पैसिव एलिमेंट थे आपके, यानी कि आपने पूरी यूनिट के अंदर क्या पढ़ा है, सिर्फ circuit element पढ़ा है, और कैसे हम इनको कनेक्ट करते हैं, इंटरकनेक्शन आपके पढ़े हैं। तो अब हम नेक्स्ट यूनिट के अंदर आपका देखेंगे एसी एनालिसिस।